रोते हुए नजर आए, विनती करते हुए नजर आए कि हमारे आशियाने को, हमारे घर को नहीं तोड़ा जाए। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि लोगों को खींच के निकाला गया तोड़क कार्रवाई करने के दौरान। अवैध निर्माण के खिलाफ MBMC की लगातार तोड़क कार्रवाई जारी है और इसी क्रम में काशीमीरा के मांडवी पाड़ा इलाके में आज तोड़क कार्रवाई हुई MBMC की। 40 से 50 झोपड़ों पर यह तोड़क कार्रवाई हुई है आज। और ऐसा बताया जा रहा है कि वो झोपड़े उस इलाके में करीबन 5-6 साल से थे और ऐसा भी बताया जा रहा है कि वो लोग के पास टैक्स की पावती थी और कुछ अन्य पेपर्स भी थे और वहां आज MBMC की तोड़क कार्रवाई हुई। लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि अभी नेता कहाँ है? जो नेता ये कहते हैं कि हम आपके समस्याओं में आपका साथ देंगे, वो नेता कहाँ है? वहां के लोग ये गुहार लगा रहे हैं, ये सवाल उठा रहे हैं और सिर्फ वहां के लोग नहीं, मीरा भाईंदर की अन्य जनता भी ये सवाल उठा रही है। बारिश के दौरान किसी भी गरीब के घर पर तोड़क कार्रवाई नहीं हो सकती, ऐसा बहुत कहा जा रहा था, कुछ दिनों पहले की बात है। तो फिर आज जो ये कार्रवाई हुई है ये सही है या फिर उस वक्त जो बात कही जा रही थी वो गलत है? खैर ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आज काशीमीरा के मांडवी पाड़ा इलाके में कई झोपड़ों पर तोड़क कार्रवाई हुई है MBMC की और वहां मौजूद लोग रोते हुए नजर आए, विनती करते हुए नजर आए कि हमारे आशियाने को, हमारे घर को नहीं तोड़ा जाए। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि लोगों को खींच के निकाला गया तोड़क कार्रवाई करने के दौरान। MBMC की तोड़क कार्रवाई के संबंध में एक नई खबर आई थी, तो मैं सोचा आप लोगों को इस बारे में जानकारी दूं। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूंगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखे, सभी को दुआओं में याद रखे। Thank you so much.